जय हिंद। जाट रेजिमेंट का पूर्व सिपाही Pawan Dookia आपका हार्दिक स्वागत करता है। पहले के वीडियो में दी हुई प्रतिक्रिया में प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया अभी कर लें। भारत सरकार की एक महारत्न कंपनी कोल इंडिया लिमिटेड में senior medical officer, medical specialist व सीनियर Medical Specialist की भर्ती के लिए कोल इंडिया की एक अनुषंगी कंपनी Northern Coalfields Limited यानी NCL ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर आवेदन आमंत्रित किए थे। अभी भी एक सूचना के तहत उन सभी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को सूचित किया गया है कि आपका 8, 9 और 10 दिसंबर 2022 को ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी व साक्षात्कार किया जाएगा, यानी कि इन सभी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का इंटरव्यू होगा। तो जब इंटरव्यू होने वाला हो तो हर एक कैंडिडेट के दिमाग में एक सवाल घूम रहा होता है कि जिस संगठन में हम लोग ज्वाइन करने जा रहे हैं, जिसका हम इंटरव्यू देने जा रहे हैं, उस संगठन में उस पोस्ट पर हमारा वेतनमान क्या होगा या हमारी सैलरी कितनी होगी। इस तरह के कुछ अनसुलझे सवाल सभी कैंडिडेट के दिमाग में घूम रहे होंगे। अगर आपके भी दिमाग में इस तरह के सवाल हैं तो ये वीडियो आपके काम का है। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। इस वीडियो में बताया गया है कि senior medical officer, medical specialist व सीनियर Medical Specialist E-3 व E-4 ग्रेड में इनिशियली Medical Executives का सैलरी यानी वेतनमान कितना होगा व क्या इसका स्ट्रक्चर होगा।
कोल इंडिया लिमिटेड में दिनांक 1 जनवरी 2017 से लागू रिवाइज्ड वेतनमान के अनुसार ग्रेड वाइज बेसिक पे या मूल वेतन इस पत्र में दिखाया गया है, जिसके अनुसार E-3 ग्रेड का मूल वेतन साठ हजार रुपये प्रति माह है व E-4 ग्रेड का मूल वेतन सत्तर हजार रुपये प्रति माह है।
ये तो हुआ मूल वेतन। इस मूल वेतन के अलावा वेतन के साथ और क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, देखिए इस टेबल के माध्यम से समझते हैं और आसानी से समझ में आएगा।
कोल इंडिया लिमिटेड में
में सीनियर Medical Officer और Medical Specialist E-3 ग्रेड का salary structure या वेतनमान समझने से पहले इसके अर्निंग एंड डिडक्शन के कंपोनेंट्स है उस पर चर्चा कर लेते हैं। कंपोनेंट्स में मुख्य पार्ट है बेसिक पे और डीए महंगाई भत्ता और आईडीए पैटर्न के तहत पर्क्स और कोल इंडिया में Medical Executives के लिए लागू नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस। ये अर्निंग के पार्ट्स है। डिडक्शन में सीएमपीएफ वो है कोल माइन प्रोविडेंट फंड और CMPS coal mine pension scheme और एचआरआर ये है हाउस रेंट रिकवरी। अगला है इलेक्ट्रिसिटी चार्जेज और फिर है बेनेवलेंट स्कीम एक यहाँ पर कार्यरत है उसका डिडक्शन।
यहाँ पर एग्जीक्यूटिव्स का के लिए क्लब भी संचाल संचालित होता है, क्लब के रूप में भी उसकी मेंबरशिप के भी डिडक्शन होता है। प्रोफेशनल टैक्स जो मध्य प्रदेश राज्य में जितनी इकाइयाँ और यूनिट्स हैं उनमें कार्यरत एग्जीक्यूटिव्स के लिए उनके वेतन से दो सौ आठ रुपये प्रति माह इसका डिडक्शन होता है। अगला पार्ट है coal mine officer association of India, उसके अगर आप मेंबर होते हैं तो उसका भी जो मेंबरशिप फीस है वो डिडक्ट होती है। इनकम टैक्स जो सभी के लिए और मिसलेनियस डिडक्शन। अब है आपके अर्निंग्स में अमाउंट कितना कितना होगा। जैसे ये E-3 ग्रेड के एग्जीक्यूटिव की सैलरी स्लिप है, मेडिकल ऑफिसर और सीनियर मेडिकल ऑफिसर और Medical Specialist ऑफिसर की, तो उसमें बेसिक पे होगी सिक्सटी थाउजेंड। डी ए जो अक्टूबर बाईस से दिसंबर बाईस के बीच में thirty four point eight percent जो I D pattern के तहत डी ए की रेट यह है। यहाँ पर डी ए साल में चार बार परिवर्तित होता है, बीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये डी ए के रूप में, और मूल वेतन का पैंतीस प्रतिशत राशि पर के रूप में जो इक्कीस हज़ार रुपये होती है, और मूल वेतन का बीस प्रतिशत राशि एन पी ए के रूप में मिलेगी। ये कुल मिला के एक लाख तेरह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये ये आपकी टोटल अर्निंग, ये फिक्स है, इसमें डी ए परिवर्तित है जो समय समय पर परिवर्तित होता रहेगा। डिडक्शन में सी एम पी एफ बारह प्रतिशत राशि मूल वेतन का और डी ए का और एन पी ए का तीनों का मिला के उसका बारह प्रतिशत आपके सी एम पी एफ के रूप में डिडक्ट होगा, और सी एम पी एस उसमें सात प्रतिशत राशि। एच आर आर जो हाउस रेंट रिकवरी है वो जैसे E-3 ग्रेड का एग्जीक्यूटिव सी टाइप क्वार्टर के लिए एंटाइटल होता है, तो उस क्वार्टर का जितना एरिया है स्क्वायर मीटर में उसके हिसाब से अलग अलग रेट फिक्स है। तो इसी टाइप का ऑलमोस्ट पाँच सौ दस रुपये है। इलेक्ट्रिसिटी चार्जेज जो आपके मूल वेतन का एक प्रतिशत राशि है वो डिडक्ट होगी छः सौ रुपये। वो बेनेवोलेंट स्कीम में पचास रुपये। ये होता है कि खुदा न खास्ता भगवान ना करे अगर किसी एग्जीक्यूटिव की आकस्मिक मृत्यु हो जाती है सर्विस के दौरान, तो इस बेनेवोलेंट स्कीम में एक मुश्त सहायता राशि उसके आश्रितों को मिलती है। क्लब मेंबरशिप तीन सौ रुपये, कुछ जगह ये राशि परिवर्तित भी है, मोटा मोटी तीन सौ रुपये सभी जगह। प्रोफेशनल टैक्स जो एमपी गवर्नमेंट में साल के पच्चीस सौ रुपये देने होते हैं, जो मध्य प्रदेश राज्य में जितनी इकाई व यूनिट्स है उसमें काम करने वाले सभी एग्जीक्यूटिव का ये डिडक्शन होता है। अगर आप सी एम आई के मेंबर हैं तो पचास रुपये उसके। इनकम टैक्स ये परिवर्तनशील है, जैसे एक लाख तेरह हज़ार का अगर बारह से पूरे साल का कैलकुलेट करके करंट Salary structure और इनकम टैक्स स्लैब देखने से मान के चलिए दस हज़ार ही जो आगे और बढ़ता भी रहेगा डी के साथ में, इतना डिडक्शन इसका होना है और दो रुपये प्रति माह या इसके अलावा और भी जो डिडक्शन मिसलेनियस में है।
तो कुल मिला के अंदाजन उनतीस हज़ार तीन सौ सड़सठ रुपये डिडक्शन के हो जाएंगे आपके। तो मूल वेतन में से ये डिडक्शन निकालने पर eighty four thousand five hundred and twelve rupees point eight पैसा इसके हिसाब से हो रहा है। तो मान के चलिए आप एटी थ्री से एटी फाइव के थाउजेंड के आसपास आपके अकाउंट में आपके वेतन आ जाएगा। ये था E-3 ग्रेड का salary slip. Senior medical specialist जो E-4 ग्रेड में भर्ती होंगे उनका वेतनमान कुछ इस तरह होगा कि बेसिक पे सत्तर हज़ार रुपये होगी, बाकी सब सेम है। डीए जो thirty four point eight percent से चौबीस हज़ार तीन सौ साठ रुपये हो जाएगा, फ़र्क हो जाएंगे चौबीस पाँच सौ, एन पी ए चौदह हज़ार और डिडक्शन में परिवर्तित होगा केवल C M P F, C M P S, H R R वही रहेगा। इलेक्ट्रिसिटी चार्जेज में एक परसेंट का सात सौ रुपये हो जाएंगे, बेनेवोलेंट स्कीम सेम रहेगा, क्लब के same, professional tax same, C M I same, income tax है वो बढ़ जाएगा। इनकम टैक्स का मैं मोटा मोटी यहाँ पंद्रह हज़ार रुपये लेके चल रहा हूँ, जो अप या डाउन भी हो सकता है। तो कल कुल अर्निंग हो जाएगी एक लाख बत्तीस आठ सौ साठ रुपये और टोटल डिडक्शन सैंतीस हज़ार चार सौ आठ रुपये। तो almost ninety five thousand four hundred and fifty one rupees इस कैलकुलेशन के हिसाब से नेट सैलरी होती है। तो मान के चलिए आप ये नाइन्टी फोर से नाइन्टी सिक्स के आसपास, नाइन्टी फोर से नाइन्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास का अमाउंट उनके बैंक अकाउंट में सैलरी ग्रुप में आ सकते हैं।
इस वेतन के साथ परफॉर्मेंस रिलेटेड पे और मिलती है, जिसको पीआरपी बोलते हैं। पीआरपी का भुगतान पूरा वित्तीय वर्ष समाप्त होने के बाद अपनी कंपनी की परफॉर्मेंस, मतलब सब्सिडरी और कोल इंडिया हेडक्वार्टर दोनों की परफॉर्मेंस, दोनों की एमओयू रेटिंग, ये सब डिक्लेयर होने के बाद मिलती है। इसलिए इसका वेतन के साथ मैंने जिक्र नहीं किया है, क्योंकि उसका भुगतान में कम से कम एक से लेकर दो वर्ष तक लग जाता है। उसमें आपकी खुद की प्राइड रेटिंग, मतलब परफॉर्मेंस अप्रेजल की जो रेटिंग है वो, और कंपनी का एमओयू रेटिंग, इन सब के मिला के एक, एक फॉर्मूला बनाया होता है, जिसमें कंपनी का पिछले तीन साल का प्रोग्रेसिव प्रॉफिट भी कंसीडर किया जाता है। इन सब का अगर मोटा-मोटी अमाउंट देखें तो मान के चलिए कि आपको छः सात हज़ार रुपये पर मंथ और मिल जाए, मतलब अस्सी हज़ार से लेके एक लाख रुपए पूरे वर्ष का मिल सकता है। तो इस तरह पीआरपी भी आपके एक सैलरी का पार्ट है, लेकिन इसका भुगतान थोड़ा देरी से होता है। एक और पार्ट है एचआरए, जो मैंने इसमें बताया नहीं है। जब तक कंपनी का आवास नहीं मिला हो, नहीं आवंटित किया गया हो, तब तक का आपको एचआरए मिल सकता है। कंपनी का आवास आवंटन करने के बाद आपको एचआरए नहीं मिल पाता है। उम्मीद है आपको ये समझ में आया है। किसी का कोई शक या सवाल हो तो कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया भी कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।